क्या जी। <clears throat> अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सारे स्टूडेंट्स के? बस कुछ थोड़ा सा वेट करते हैं ताकि स्टूडेंट्स जो है वो ज्वाइन कर लें। ठीक है। और जैसे ही कुछ स्टूडेंट्स हमें ज्वाइन कर लेते हैं तो हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। और <clears throat> पहली एक दो क्लासेस जो है ना वो थोड़ा सा हल्की फुल्की जाती हैं। मैं शुरू में ज़्यादा पढ़ाता नहीं हूँ क्योंकि अभी भी स्टूडेंट्स ज्वाइन कर रहे हैं हमें और वो करते रहेंगे। तो हम करते ये हैं कि हम जो है ना वो दस मिनट बाद स्टार्ट करते हैं और इन दस मिनट्स में आप अपनी ग्रुप पर अटेंडेंस मार्क कर दें और मुझे ज़रा अपडेट भी कर दें कि आप लोगों ने अभी तक जो भी हमने काम करा था वो काम कितना कंप्लीट कर दिया। सही है, ये आप मुझे काइंडली ज़रूर बता दें ताकि आप लोगों के लिए भी आसानी हो, मेरे लिए भी आसानी हो। शुरू की कुछ क्लासेस ऐसी होंगी कि थोड़ी सी शायद हो सकता है कि वो बोरियत वाली हो, या शुरू की कुछ क्लासेस कह लो कि ऐसी होंगी कि जिसमें मैं ख़ास पढ़ाने को तरजीह नहीं देता। <clears throat> मैं कोशिश ये करता हूँ कि आप लोगों को गाइड कर दूँ, आप लोगों को चीज़ें बता दूँ और थोड़ा सा टाइम दूँ ताकि आप लोग जो है ना वो अपने आप को फाइनल कर लें। अच्छा, मैं अपना नंबर भी मेंशन कर देता हूँ। आप मुझे जो है वो zero three four five three zero eight six three one two इस पर मुझे जो है ना अपने कंप्लीट नेम के साथ व्हाट्सएप लाजमी करें, चाहे आपने पहले किया था या नहीं। हम ठीक दो पंद्रह पर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। <clears throat> तो काइंडली ये चीज़ें करें आप और दो पंद्रह पर हम इंशाल्लाह कंप्लीट प्रॉपर स्टार्ट करते हैं।
अच्छा जनाब, तो बस दो मिनट में हम इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। अगर उससे पहले आप लोगों ने मुझसे कोई बात करनी है तो आप लोग चैट बॉक्स में ज़रूर लिख दें। आई होप कि आप सबने मुझे इंडिविजुअली व्हाट्सएप ज़रूर किया होगा और इंडिविजुअली लाजमी व्हाट्सएप करें। आप ग्रुप पर भी अटेंडेंस मार्क कर रहे हैं और मुझे इंडिविजुअली भी व्हाट्सएप मैसेज कर रहे हैं। इससे क्या होगा कि आ, मुझे ये पता चल जाएगा आप लोगों को मेरे व्हाट्सएप स्टेटस भी नज़र आते हैं या नहीं नज़र आते, और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। और मुझे ये भी अपडेट करिएगा कि आप सबने पिछली वाली लाइव क्लास देख ली या नहीं देखी है, ठीक है। इसके अलावा मैंने जो है वो जाहिद को क्लास का आ, क्या कहते हैं क्लास रिप्रेजेंटेटिव बनाया हुआ है, और आप लोगों को क्यू ए टी के लेक्चर्स दिए थे मैंने, और मैंने ये कहा था कि देखें क्यू ए टी के लेक्चर्स भी आपने लाजमी तौर पर देखने हैं ना। तो I hope कि आप सबने क्यू ए टी के लेक्चर्स देखे होंगे। वो आपकी बेसिक जो मैथ्स है ना, फाउंडेशन है, उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ चीज़ें ज़रूर ऐसी होंगी कि जो आपको देर से समझ आ रही होंगी, लेकिन समझ ज़रूर आ जाएंगी। और फिर हम क्लास में भी पढ़ना शुरू करेंगे, क्लास में भी खूब सारी मेहनत करेंगे तो चीज़ें जो है वो बेहतर हो जाएंगी, ठीक है जी। तो अगर कोई बात है, अ, मैं तकरीबन दस सवाल इंटरटेन कर लेता हूँ चैट बॉक्स में, और उसके बाद फिर मैं पढ़ाने की तरफ चलता हूँ। अच्छा, कोई भी अगर सवाल पूछे ना तो डायरेक्ट मैसेज में सवाल ना पूछो, मैसेज टू एवरीवन में पूछो ताकि सब उस सवाल को भी पढ़ सकें। अच्छा, H Q Suhail, H Q पता नहीं क्या मतलब है इसका, खैर एच क्यू सुहेल का सवाल है, कुछ क्यू ए टी लेक्चर्स रहते हैं अभी सारे नहीं देखे। अच्छा चलें, ये सवाल नहीं है, सिर्फ इन्फॉर्म कर रहे थे, ठीक है।
तो कोई मसला नहीं है, अभी एक ही हफ्ता हुआ है, आप और टाइम दें। हाइका नाम है, अच्छा हाइका, आप एच क्यू को हाइका कर देना, तो ठीक है, आप कवर करें। अच्छा सर मैंने जनवरी में एग्ज़ाम देना है। देखें आयशा, अगर आपने जनवरी में एग्ज़ाम देना है तो फिर आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स की तरफ जाएं, क्योंकि ये वाला जो बैच है ये तो मेरे ख्याल में अभी जनवरी में ख़त्म नहीं होगा। आ, ये तकरीबन तकरीबन ये जो बच्चे इस ग्रुप में हैं, इस बैच में हैं, वो, वो पेपर देंगे मार्च के आसपास, मार्च में दे रहे होंगे। तो अगर आपने जल्दी कवर करना है तो आप ये कह सकते हैं मैनेजमेंट को कि वो आपको जो है ना वो जो पिछला बैच था उसके रिकॉर्डेड लेक्चर्स दे दें, उससे आपकी कवरेज हो सकती है। ठीक है। अच्छा तो कितना कवर हो जाएगा आयशा? खास कवर नहीं होगा, क्योंकि जब बच्चे नए होते हैं तो टीचर भी स्लो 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 पढ़ा रहा होता है, तो टू बी ऑनेस्ट कोई फ़ायदा नहीं है। आप पिछली रिकॉर्डिंग्स ले लें पिछले बैच की, वो बेहतर होगा। सर सिर्फ वो स्टूडेंट्स जिन्होंने क्यू ए टी देना है, सिर्फ वही स्टूडेंट्स आपके क्यू ए टी के लेक्चर्स को देखें या सारे स्टूडेंट्स? अच्छा जुहेब, मेरे ख्याल में आप लास्ट क्लास में नहीं आए होगे इसलिए आपको नहीं मालूम होगा। मैंने ये कहा था कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना वो सारे स्टूडेंट्स क्यू ए टी के लेक्चर्स लाजमी तौर पर एक से दो बार देखें, इसलिए क्योंकि बहुत सारे बच्चों की मैथ्स बहुत वीक होती है, फिर उनको PRC-2 में बहुत ज़्यादा मसला होता है। तो चाहे आपका क्यू ए टी नहीं है फिर भी आप उन लेक्चर्स को देखें, ये मैंने कहा था। ठीक है। अच्छा तीन सवाल और एंटरटेन कर लेता हूँ, फिर मैं पढ़ाना शुरू कर दूंगा। मार्च में बेस्ट, क्योंकि आप जनवरी में भी दे, फिर अभी आप कैफ को सितंबर। अच्छा सर आज की दोनों क्लास की रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगी क्योंकि मेरी अकाउंटिंग की पूरी क्लास निकली है, निकल गई लाइट की वजह से। और अभी अनम रिकॉर्डिंग्स के लिए बहुत सिंपल है, शुरू की जो क्लासेस हैं वो यूट्यूब पर भी अपलोड हो रही हैं, आप यूट्यूब पर भी देख सकती हैं। और कुछ क्लासेस के बाद ऐसा होगा कि क्लासेस पोर्टल पर अपलोड हो रही होंगी और पोर्टल की एक नॉमिनल सी मामूली सी चिल्लर फीस है पंद्रह सौ रुपये की, पाँच सौ रुपये का तो मेरे ख्याल में दिन में एक बंदा खाना खा जाता है, नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना। तो पंद्रह सौ रुपये की फ़ीस है जिसमें आपको पूरा जो भी चार पाँच छः महीने आपका PRC चलता है उस पूरे टाइम पीरियड का एक्सेस मिलता है। तो आप वो ले लें, उस पर आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे। सर मुझे जनवरी में दो देने हैं और मार्च में दो देने हैं, आप कौन से दो सब्जेक्ट सजेस्ट करेंगे जो आसानी से कवर हो जाएं? मारिया PRC-1 और PRC-5, यानी कि BWCS और आईटीबी, ये जो दो पेपर्स हैं, अगर आपने मार्च, अगर आपने जनवरी में दो पेपर्स देने हैं तो जनवरी में ये दो दे दें, और मार्च में आप इकोनॉमिक्स, इंट्रो टू अकाउंटिंग और क्यूएम का पेपर दे दें, क्योंकि ये लेंदी है। और सबसे बेहतरीन स्ट्रेटजी भी यही है कि ऐसा ही किया जाए ताकि सारे पेपर्स एक ही महीने में ना हो, बल्कि आपके पेपर्स डिस्ट्रीब्यूट हुए हुए हों, जिससे आपकी तैयारी, रिवीजन और पेपर्स के लिए जाओ तो टेंशन कम हो। सर बैच फाइव से पूरी तैयारी हो जाएगी? वरीशा मेजोरिटी बिल्कुल हो जाएगी, आ, आप अगर बैच फाइव की रिकॉर्डिंग ले लो तो। सर थैंक्स टू यू, आप हमारे ऑनलाइन टाइम दे रहे हैं। अगर आप हमें मंथ में एक या दो क्लासेस फिजिकल पढ़ा दें, क्या ये हो सकता है? एहसन बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। हम ऐसा कर सकते हैं कि हम अपने कैंपस पर जो कि कराची में है, वहाँ पर महीने में एक दिन तीन तीन घंटे की जो है ना वो दो तीन क्लासेस रख लें, यानी कि नौ से बारह, फिर आधे घंटे का ब्रेक, फिर साढ़े बारह से साढ़े तीन, फिर आधे घंटे का ब्रेक, और फिर चार से छः या चार से साढ़े पाँच, इस तरह से। और जब हमारी फिजिकल क्लासेस होगी तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर स्टूडेंट्स फिजिकल क्लासेस के लिए रेडी हैं तो मैं भी रेडी हूँ, कोई मसला नहीं है। महीने में एक दिन एक टीचर अगर निकाल लेता है फॉर एग्जांपल, और आपको पूरा दिन दे देता है सुबह नौ से शाम पाँच छः बजे तक ऑन कैंपस, तो आसानी से आप एक दिन में मेरे ख्याल में दो तीन चैप्टर्स कर सकते हो। या ऐसा भी कर सकते हैं ना कि लेट से पूरे महीने में जो आपने रिकॉर्डिंग्स के थ्रू और ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू पढ़ा, वो वहाँ पर जाकर हम फिजिकली जो है वो डिस्कस कर लें। तो अगर आ, ऐसे स्टूडेंट्स हैं हमारे पास, देखें एटलीस्ट हमें जो है ना पचास स्टूडेंट्स चाहिए होंगे। दूसरी सिटीज़ वाले भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं ना, दूसरी सिटी वाले जो स्टूडेंट्स होंगे ना, जब हम ऑन कैंपस या फिजिकल क्लासेस ले रहे होंगे ना, तो उसी वक्त जूम भी कनेक्ट कर लेंगे। क्या बोलते हो? तो जब हम जूम कनेक्ट करेंगे ना, तो होगा ये कि जो बच्चे कैंपस पर बैठे हुए हैं वो उनको आ, उसी वक्त नज़र आ रहा होगा और बाकी लोग जूम पर ले रहे होंगे। लेकिन इसके लिए पता है क्या ज़रूरत इस बात की है कि एटलीस्ट फिफ्टी सीरियस स्टूडेंट्स हो, फिफ्टी ऐसे स्टूडेंट्स हो हमारे पास एटलीस्ट जो ऑन कैंपस क्लासेस लेना चाहते हैं, तो हम फिर इसको अरेंज कर सकते हैं। अगर आप, आपके दोस्त, कज़न्स, रिश्तेदार, उनमें भी कोई बच्चे हैं जो सीए करना चाहते हैं, कहीं कहीं आपका लिंक है, तो उनको भी आप ये न्यूज़ स्प्रेड करें। अगर हमारे पास लेट से ऑनलाइन और फिजिकल मिल मिलाकर अच्छे खासा नंबर हो जाता है और उसमें से पचास बच्चे भी अगर फिजिकल निकल जाते हैं, तो हम बिल्कुल ये कर सकते हैं। कैंपस कहाँ है? कैंपस है धोराजी में। सर एक डे में एक क्लास काफ़ी होगी थी। अच्छा जुहेब देखो, होगा ये कि हम सारे जो टीचर्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं, इसीलिए जिस तरह से आज मैं सुबह से चार पांच क्लासेस ले चुका हूँ और मेरी आगे भी तीन चार क्लासेस हैं, तो जब एक दिन टीचर निकाल कर आएगा ना तो वो बोलेगा कि यार मैं इतना ट्रैवल कर कर आ रहा हूँ, और बच्चे भी बोलेंगे ना कि यार हम इतना दूर से दूर दूर से आ रहे हैं, कोई जौहर से आ रहा है, कोई ओरंगी से आ रहा है, कोई कोरंगी से आ रहा है, तो फिर वो तीन घंटे, दो घंटे, एक घंटा ट्रैवल कर कर आए और फिर वो सिर्फ और सिर्फ एक घंटे की, तीन घंटे की क्लास ले और फिर वापस चला जाए तो बहुत ज़्यादा टाइम ज़ाया होगा। तो मैं फिजिकल क्लासेस के अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर हमारे पास पचास बच्चे ऐसे हो जाते हैं जो फिजिकल का कहते हैं हम क्लास रख लेंगे। दूसरी चीज़, जिस दिन फिजिकल क्लास हो फिर उस दिन सुबह से लेकर शाम तक, रात तक टीचर और स्टूडेंट्स वहीं हो ना। आप एक प्लान बनाकर आ जाओ कि भाई हर महीने के पहले मंडे वाले दिन सर ताहा हमें जो है वो कैंपस बुलाते हैं फॉर एग्जाम्पल, और नौ से छः हमारी क्लास होती है, लंच ब्रेक भी वहीं, नमाज ब्रेक भी वहीं, और पूरा दिन वहाँ पे पढ़ा, अच्छी खासी पढ़ाई करी और आप घर चले गए। जाहिद, बिल्कुल हम दूसरी सिटीज़ में भी कैंपस बनाएंगे, अभी तो हमें दो तीन साल हुए हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स माशाल्लाह आपके सामने होंगे ग्रुप वगैरह पर और जो ऑफलाइन क्लासेस देते हैं, तो ये जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे इंशाल्लाह अगली सिटीज़ में भी हमारा आने का प्लान है। सर काशिफ जो है वो मेरे ख्याल में बलूचिस्तान और क्वेटा वाली साइड भी, भी एक सेंटर वगैरह का कुछ कर रहे हैं, उन्होंने डिस्कस किया था फैकल्टी से, तो वो होगा, लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा। सर आपने कहा था कि हर सब्जेक्ट की स्टार्ट की तीन क्लासेस यूट्यूब पर अवेलेबल होंगी, उसके बाद पोर्टल पे से देखना होगा, लेकिन स्टेट्स की सेकंड क्लास यूट्यूब पर नहीं आई, मेरी थोड़ी सी क्लास सही है आयशा। तो अगर ऐसा है ना तो आप जो है ना ज़रा एक बार मैनेजमेंट को इन्फॉर्म कर दो, एडमिन को इन्फॉर्म कर दो, हारिस को, हसन को, हारिस और हसन इस चीज़ को डील कर लेंगे, ठीक है। और बताओ, चलो भाई अब पढ़ना शुरू कर देते हैं। अच्छा, पढ़ना शुरू करने से पहले क्यू ए टी जो है ना, क्यू ए टी, उसके लिए मैं वापस से रिकॉल करूंगा। अच्छा, कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पिछली क्लास, जो पिछली क्लास में आए थे, और कितने ऐसे हैं जो पिछली क्लास में नहीं आए थे? कितने ऐसे हैं जो पिछली क्लास में आए थे और कितने ऐसे हैं जो पिछली क्लासेस में नहीं आए थे? जिसने मिस करी थी वो भी बताए, जो आया था वो भी बताए, चैट बॉक्स में लिखो। कितने बच्चे ऐसे हैं जो पिछली क्लास में आए थे, कितने बच्चे ऐसे हैं जो पिछली क्लास में नहीं आए थे और उनको यही नहीं पता कि पिछली क्लास में क्या डिस्कस हुआ। देखें, क्लासेस सीक्वेंस में देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरी शुरू से आदत है कि मैं शुरू की दो तीन क्लासेस में बहुत कम पढ़ाता हूँ, क्योंकि मुझे पता होता है कि बच्चे अभी जो है वो बैच ज्वाइन कर रहे हैं, ग्रुप ज्वाइन कर रहे हैं। मैं अगर पढ़ा दूंगा फिर कोई ज्वाइन करेगा तो उसको मसला होगा। तो मैं शुरू की कुछ क्लासेस जो है ना उसमें बिल्कुल ठंडा ठंडा आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा पढ़ा देता हूँ, सही है। तो अगर कोई पिछली क्लास में नहीं आया था, अगर कोई पिछली क्लास में नहीं आया था, अगर कोई पिछली क्लास में नहीं आया था, तो बराए मेहरबानी पिछली क्लास की रिकॉर्डिंग लाजमी देखें। मैंने उसमें, मुझे अपने ऊपर यकीन है, मैंने कुछ पढ़ाया नहीं होगा, गाइडेंस वगैरह दी होगी, आप लोगों के मसले सुने होंगे, समझे होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने करी होंगी, लेकिन वो क्लास बिल्कुल बहुत ज़रूरी होगी, उसमें कुछ ना कुछ आपको गाइडेंस मिली होगी, कुछ ना कुछ मैंने चीज़ें डिस्कस करी होंगी। हाँ, होमवर्क भी इतना सारा दे दिया था। अच्छा, होमवर्क की कुछ पीडीएफ फाइल्स मैंने आप लोगों को नहीं दी थी, वो आप देखेंगे कि आपको ग्रुप पर धनाधन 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 रिसीव हो रही होंगी, ठीक है। ये पीडीएफ फाइल्स जो हैं ये मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, इसको भी आप सेव कर लें। और जाहिद, मेरे ख्याल में जाहिद या आफाक, ये दो लोग थे ना, जाहिद और आफाक, अगर आप दोनों ऑनलाइन हैं तो काइंडली इन फाइल्स को डाउनलोड कर लें। और हमने जो फेसबुक का ग्रुप बनाया है ना, फेसबुक का जो ग्रुप बनाया है उस पर इसको अपलोड कर दें, ठीक है। जाहिद और आफाक, I hope कि आप सुन रहे होगे। तो जो हमने फेसबुक का एक ग्रुप बनाया हुआ है, अच्छा सारे स्टूडेंट्स फेसबुक के ग्रुप पर आ गए हो? देखो व्हाट्सएप पर होता ये कि चैट पुरानी हो जाती है, खो जाती है, तो हमने एक फेसबुक का ग्रुप बनाया हुआ है जिस पर हम सारा कंटेंट वक्त के साथ साथ अपलोड कर रहे हैं, जिस पर सारा कंटेंट जो है ना वो अपलोड हो रहा, और वो सारा का सारा कंटेंट, वो सारा का सारा कंटेंट, वो सारा का सारा कंटेंट जो है वो एक सीक्वेंस में जाहिद और आफाक, ये दो लोग हैं जिनको मैंने टीचर असिस्टेंट बनाया है फॉर the batch, ये दो लोग वहाँ पर इसको अपलोड कर रहे हैं। अच्छा न्यू हो ना क्लास में, तो आप जाहिद और आफाक दोनों का नंबर आप लोग सेव कर लो बेटा, ठीक है। देखो एक यूट्यूब की रिकॉर्डिंग होगी और उसके अलावा भी कुछ कंटेंट होगा। मैंने यहाँ पर आफाक और जाहिद दोनों का नंबर डाला है, तो आप इनसे कांटेक्ट कर लो। फेसबुक पर हमने एक ग्रुप बना दिया, वो ग्रुप बनाने की ज़रूरत ये पड़ी कि फेसबुक पर ग्रुप होगा ना तो अगर कोई बाद में भी ज्वाइन करता है उसको पिछला कंटेंट अवेलेबल होगा। और जाहिद और आफाक ये दो वो लोग हैं, ये वो दो लोग हैं जो इस ग्रुप को मैनेज कर रहे हैं। जाहिद क्या आप ग्रुप का लिंक दोबारा से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में प्लीज़ डाल दोगे? अभी हाथ के हाथ डाल दो ताकि बच्चे जो है वो जो ज्वाइन करना चाह रहे हैं वो ज्वाइन करना स्टार्ट करते हैं। उस ग्रुप पे ये है कि आ, हम लोग जो है वो चीज़ें कंटेंट जो है वो अपलोड कर रहे हैं और वो सीक्वेंस में अपलोड कर रहे हैं ताकि अगर आ, कोई बच्चा बाद में भी ज्वाइन करता है तो मसला ना हो। सही है भाई? चलो जी, तो अब हम फाइनली पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मैं ये चीज़ें मिटा रहा हूँ, विद इन वन मिनट मिटा रहा हूँ। अगर किसी ने नोट नहीं किया तो नोट कर ले, ठीक है। किसी ने नोट नहीं किया तो नोट कर ले, मैं इसको मिटा रहा हूँ।
सही है जी। चलें अब हम फाइनली पढ़ने की तरफ चलते हैं। पहली दो चार पांच क्लासेस बिल्कुल बेसिक होती हैं, तो बेसिक सी कुछ बातें करता हूँ। Profit is equals to sales revenue minus cost, ठीक है ना। प्रॉफिट की वैल्यू जो है वो सेल्स रेवेन्यू माइनस कॉस्ट की वैल्यू के बराबर होती है। अब मैं ये चाहता हूँ आप लोग मुझे बताएं कि ये प्रॉफिट क्या होता है, सेल्स रेवेन्यू क्या होता है और कॉस्ट किस चीज़ को कहते हैं। कुछ डेफिनेशंस है इसकी, कुछ मालूम है आपको? प्रॉफिट किस चीज़ को कहते हैं, सेल्स रेवेन्यू किस चीज़ को कहते हैं और कॉस्ट किस चीज़ को कहते हैं? सही है, इनकम में से एक्सपेंस माइनस करते हैं, ठीक है। ठीक है, सारे खर्चे माइनस कर देने के बाद जो बच जाता है उसको हम प्रॉफिट कहते हैं। बिल्कुल ठीक डेफिनेशंस है। और कोई? क्या जी, चलो तो आज की क्लास में हम ये देखते हैं कि भाई ये तीन चीजें क्या हैं, सही है ना। अच्छा, अब हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि देखो प्रॉफिट क्या होता है। प्रॉफिट होता है कंपनी का मुनाफा, या कंपनी ने टोटल कितना कमाया, और उसके लिए कंपनी अपने सेल्स रेवेन्यू में से कॉस्ट को माइनस करती है। अच्छा, सेल्स रेवेन्यू जो है ना, सेल्स रेवेन्यू, सेल्स रेवेन्यू ऐसे भी कैलकुलेट हो सकता है कि आप जो है ना वो सेलिंग प्राइस को सेलिंग प्राइस को मल्टीप्लाई कर दो यूनिट्स सोल्ड से। सेलिंग प्राइस को मल्टीप्लाई कर दो यूनिट्स सोल्ड से। Sales revenue is equals to selling price multiplied by unit sold. ऐसे आप अपना सेल्स रेवेन्यू कैलकुलेट कर सकते हो। अच्छा, सेलिंग प्राइस क्या होती है? सेलिंग प्राइस का मतलब है कि मैं एक चीज, एक यूनिट कितने रुपए का बेचूंगा। मिसाल के तौर पे मैं एक चीज दो सौ पचास रुपए की बेचता हूँ, दो सौ पचास रुपए पर यूनिट, एक यूनिट या एक चीज मैं दो सौ पचास रुपए की बेचता हूँ, तो मैं कहूँगा कि ये एक यूनिट की सेलिंग प्राइस है, ये एक यूनिट की सेलिंग प्राइस है। एक चीज मैं ढाई सौ रुपए की बेचता हूँ तो ये जो है ना सेलिंग प्राइस है एक यूनिट की। अच्छा, अगर मैं पूरा दिन कारोबार कर कर पूरा दिन कारोबार कर कर और लेट से दस यूनिट्स पूरे दिन में बेचता हूँ, यानी कि पूरे दिन में दस चीजें बेचता हूँ, तो मेरा जो सेल्स रेवेन्यू होगा, मेरा जो सेल्स रेवेन्यू होगा ना वो two hundred and fifty multiplied by ten, यानी कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड होगा। So sales revenue is equals to selling price multiplied by units sold. Selling price का मतलब ये है कि दुकानदार एक चीज कितने रुपए में बेच रहा है, दुकानदार एक चीज, एक यूनिट कितने रुपए का बेच रहा है, और उसको जब यूनिट सोल्ड से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास सेल्स रेवेन्यू आ जाता है, यानी कि सारी चीजें कुल मिलाकर कितने रुपए की बेची गई, तो ये आपका सेल्स रेवेन्यू होता है। अच्छा, कॉस्ट होते हैं खर्चे। फॉर एग्जांपल लेट से अगर ये कोई बुक शॉप है और बुक शॉप वाला ढाई सौ रुपए की एक किताब बेचता है और उसने दस किताबें बेची और पच्चीस सौ रुपये उसको मिले हैं, तो ये सेल्स रेवेन्यू है, लेकिन इसके बहुत सारे खर्चे भी हो सकते हैं ना, बहुत सारी इसकी कॉस्ट्स भी हो सकती हैं, बहुत सारी इसकी कॉस्ट्स भी हो सकती हैं। किस तरह की? भाई अगर इसकी शॉप है तो उस शॉप का रेंट होगा, इसके शॉप का इलेक्ट्रिसिटी का बिल होगा, शॉप पर कोई वर्कर काम करता होगा तो उस वर्कर की वेजेस होगी। इस तरह के बहुत सारे मुख्तलिफ खर्चे होंगे जो इस दुकानदार को पे करने होंगे। तो जो प्रॉफिट होता है या जो मुनाफा होता है, प्रॉफिट का क्या मतलब है? मुनाफा, ठीक है। ये कैसे आता है? प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए किसी भी बिजनेस का उस बिजनेस के सेल्स रेवेन्यू में से उसकी टोटल कॉस्ट को माइनस किया जाता है। एज्यूम कर लो कि इसके पास सेल्स रेवेन्यू पच्चीस सौ रुपये और इसके जो इतने सारे खर्चे थे ना वो चार सौ रुपये के थे, तो इसका जो प्रॉफिट होगा, इसका जो प्रॉफिट होगा ना वो इक्कीस सौ रुपये होगा। इसका प्रॉफिट इक्कीस सौ रुपये होगा। हम ये कहेंगे कि इसने ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज कमाए।
हम ये कहेंगे कि इसने ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज कमाए हैं, अर्न किए हैं। बात समझ में आ रही है? इक्कीस सौ रुपए इसने कमाए हैं। क्या ये बात क्लियर है? एक बार रिपीट कर दूं। प्रॉफिट का मतलब होता है मुनाफा, प्रॉफिट का मतलब होता है मुनाफा, सही है। प्रॉफिट का मतलब होता है मुनाफा। सेलिंग प्राइस का मतलब है कि एक यूनिट कितने रुपए का बेचा गया। सेलिंग प्राइस का मतलब है कि एक यूनिट कितने रुपए का बेचा गया। अगर एक दुकानदार ने अगर एक दुकानदार ने दस चीजें बेची हैं, अगर एक दुकानदार ने दस चीजें बेची हैं तो उसका सेल्स रेवेन्यू यानी कि दस चीजें बेचकर जो उसके पास पैसा आया, दस चीजें बेचकर जो उसके पास पैसा आया टोटल वो पच्चीस सौ होगा। एक चीज अगर ढाई सौ रुपए की बेचता है तो दस चीजें पच्चीस सौ रुपए की बिकेंगी, तो ढाई सौ रुपये ढाई हजार रुपये आपका सेल्स रेवेन्यू होगा। ये आया कैसे? सेलिंग प्राइस एक यूनिट जितने का बेचता हूँ मल्टीप्लाइड बाय यूनिट सोल्ड जितनी चीजें बेची, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर कर एक यूनिट में ढाई सौ रुपए का बेचता हूँ और अगर मैंने दस चीजें बेची, दस यूनिट्स बेचे तो मेरा टोटल जो सेल्स रेवेन्यू होगा वो पच्चीस सौ होगा। ये बात समझ में आई? मेरा जो टोटल सेल्स रेवेन्यू होगा वो पच्चीस सौ रुपये होगा। ये वो नहीं होता जो मैंने कमाया है, ये वो नहीं होता जो मैंने कमाया है, ये वो नहीं होता जो मैंने कमाया है। मैंने जो मुनाफा हासिल किया है, मैंने जो मुनाफा हासिल किया है, मेरा मुनाफा बताने के लिए मुझे सेल्स रेवेन्यू में से टोटल कॉस्ट को माइनस करना पड़ता है। टोटल कॉस्ट यानी कि सारे के सारे खर्चे। अब एक दुकानदार के खर्चे क्या हो सकते हैं? रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, वेजेस, ये सारे खर्चे एक दुकानदार के खर्चे हो सकते हैं। तो अगर मुझे मालूम करना है कि टोटल मैंने नेट कितना कमाया तो मुझे ये सारे खर्चों को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ये सारे खर्चों को मुझे माइनस करना पड़ेगा। बात समझ में आई? ठीक है। तो मैंने कहा कि पच्चीस सौ रुपये में से मैंने सारे खर्चे माइनस किए और वो सारे खर्चे कितने हैं? वो सारे खर्चे चार सौ रुपये। तो जब मैंने चार सौ रुपये माइनस कर दिया, जब मैंने चार सौ रुपये माइनस कर दिया तो मुझे इक्कीस सौ रुपये नेट बचे, बचत हुई। इक्कीस सौ रुपये की नेट बचत हुई, इक्कीस सौ रुपये नेट बचे हैं। ठीक हो गया। तो इस तरह से आप अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करते हो या मुनाफा कैलकुलेट करते हो, सेल्स रेवेन्यू में से सारे खर्चों को माइनस करते हो।
हाँ जुहेब, सारे एक्सपेंसेस सारे एक्सपेंसेस इसमें शामिल हैं। इनके अलावा भी X Y Z A B C D E F G बहुत सारे सारे खर्चे माइनस करे मैंने। मैं अभी तो सिर्फ कॉस्ट लिखा है, लेकिन कहने का मकसद यह है कि सारे के सारे खर्चे माइनस होंगे, सारे के सारे खर्चे माइनस होंगे। किसी चीज़ को खरीदने का खर्चा भी माइनस होगा, इलेक्ट्रिसिटी, रेंट, डेप्रिसिएशन वगैरह बहुत सारे खर्चे होते हैं, वो सारे के सारे खर्चे माइनस होंगे, सारे के सारे खर्चे माइनस होंगे। ठीक है, सब माइनस होगा। अभी हम कॉस्ट की डिटेल पर जाते हैं, लेकिन जितने भी खर्चे होंगे पच्चीस सौ के सेल्स रेवेन्यू में से वो सारे खर्चे माइनस होंगे, फिर मेरा प्रॉफिट आएगा। सही है। अच्छा, अब खर्चों में भी बहुत सारी टाइप्स होती हैं। कॉस्ट को एक्सपेंसेस बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कॉस्ट में बहुत सारी टाइप्स होती हैं। क्या सबसे बेसिक दो टाइप्स होती हैं, एक कहलाती है फिक्स्ड कॉस्ट और एक कहलाती है आपकी वेरिएबल कॉस्ट। इसको आज समझते हैं, फिक्स्ड कॉस्ट क्या है और वेरिएबल कॉस्ट क्या है, ठीक है। अच्छा, अब एक काम करता हूँ मैं, पहले आप लोगों को देखिए, मैंने कहा ना शुरू की क्लासेस हैं, मैं बहुत आहिस्ता आहिस्ता पढ़ाता हूँ। मैं आप लोगों को पाँच मिनट दे रहा हूँ, आप लोग खुद रिसर्च करो, इंटरनेट तो सबके पास है ना, आप खुद मुझे जो है ना वो सर्च कर कर ये बताओ, अपने पास भी नोट करो फिक्स कॉस्ट किस चीज़ को कह सकते हैं, क्या होता है, वेरिएबल कॉस्ट किस चीज़ को कहते हैं, क्या चीज़ है वेरिएबल कॉस्ट। इसको रिसर्च करने के लिए इंटरनेट पर गूगल करो। मैं आप लोगों को पाँच मिनट देता हूँ, हम टू फोर्टी फाइव पर क्लास स्टार्ट करते हैं। मैं भी समझाऊंगा, लेकिन पहले आप ये खुद रिसर्च करो कि फिक्स्ड और वेरिएबल कॉस्ट किसको कहते हैं। बेटा मैं जाहिद एज्यूम कर रहा हूँ कि जब मैंने ये चार सौ रुपये सब्ट्रैक्ट करे, इसमें प्रोडक्ट की कॉस्ट भी है, इलेक्ट्रिसिटी भी है, रेंट भी है, वेजेस भी है, फर्नीचर की डेप्रिसिएशन भी है, फ्यूल भी है, एक्स भी है, वाई भी है, ए भी है, सी भी है, डी भी है, ई भी है, जी भी है, सब है। सही है। मैं अभी यहाँ पर ये जो चार सौ लिखा है इसमें सब है, सब सारे खर्चे। चलो अब आप लोगों को मैं पाँच मिनट देता हूँ, आप जरा इसको सर्च करें कि फिक्स कॉस्ट किस चीज़ को कहते हैं, वेरिएबल कॉस्ट किस चीज़ को कहते हैं। मैं दो पैंतालीस तक का टाइम देता हूँ, थोड़ा सा आपको टाइम दे रहा हूँ सोचने समझने का, रिसर्च करने का। पहले आप लोग कोई खुद सर्च करें, फिर मैं डिस्कस करता हूँ। शुरू की क्लासेस में मैं बहुत स्लो जाता हूँ, रीज़न उसकी ये है कि आप लोगों अभी बुनियाद बना रहे हो अपनी, और इसमें बहुत ज़्यादा मुझे काम करना पड़ता है। ठीक है, मैं सिर्फ पाँच मिनट में आया।
अच्छा जी, तो आ, मैं वापस आ गया हूँ, इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था, सॉरी फॉर that. सो हमें जो है ना आज ये दो तरह की कॉस्ट डिस्कस करनी है कि फिक्स कॉस्ट क्या है और वेरिएबल कॉस्ट क्या है, सही है ना? फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये चीज़ डिस्कस करनी है। सबको मेरी अब आवाज़ आ रही है और स्क्रीन क्लियर है? कंफर्म करना। सही है। तो फिक्स कॉस्ट को और वेरिएबल कॉस्ट को डिस्कस कर लेते हैं आज। देखिए, हमने ये कहा कि बहुत सारे खर्चे होते हैं, उसमें से कुछ खर्चे जो है ना उसको हम कहते हैं फिक्स्ड कॉस्ट। ठीक है जी। अच्छा, फिक्स्ड कॉस्ट जो है ना उसको आप ये कह सकते हो कि fixed cost is a cost that does that does not change with level of activity. Fixed cost एक ऐसी कॉस्ट होती है जो लेवल ऑफ एक्टिविटी के साथ चेंज नहीं होती, यानी कि नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ चेंज नहीं होती। ठीक है, फिक्स कॉस्ट क्या है? A cost that does not change with level of activity. Fixed cost एक ऐसी कॉस्ट होती है जो लेवल ऑफ एक्टिविटी के साथ चेंज नहीं होती है। मिसाल के तौर पर रेंट ऑफ अ शॉप, आपने एक जगह एक दुकान किराए पर ली और उसका रेंट आपको हर महीने एक ही जितना पे करना होगा। फॉर एग्जांपल लेट से आपने एक जगह किराए पे ली और उसका एक महीने का किराया एक लाख रुपए है और आप वहाँ से जो है ना एक लाख रुपए का पर मंथ किराया है और आप वहाँ से आइसक्रीम बेचते हो। ठीक है जी। अब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, कोई भी महीना हो, आप अगर लेट से जीरो वन टू थ्री जितनी भी आइसक्रीम्स बेचोगे, आपका महीने का जो रेंट होगा वो एक लाख रुपए ही होगा। वो एक लाख रुपए से ज़्यादा भी नहीं होगा, वो एक लाख रुपए से कम भी नहीं होगा। एक लाख रुपए का ही रेंट होगा। हर महीने का रेंट जो होगा ना वो एक लाख रुपए ही होगा। तो फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो लेवल ऑफ एक्टिविटी के साथ चेंज नहीं होती है, नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ चेंज नहीं होती है, इंक्रीज डिक्रीज नहीं होती है। सही है।
जनवरी में भी एक लाख रुपए रेंट था, फरवरी में भी एक लाख रुपए रेंट था, उससे अगले महीने भी एक लाख रेंट है, उससे अगले महीने भी एक लाख रेंट है। ये रेंट का अमाउंट कभी भी चेंज नहीं होगा, ये आपकी फिक्स कॉस्ट है। अगर मैं टोटल फिक्स कॉस्ट का ग्राफ बनाऊं, यहाँ पर मैं जो है वो यूनिट्स लिख दूं और यहाँ पर मैं कॉस्ट लिख दूं, तो चाहे ज़ीरो यूनिट्स हो, एक यूनिट हो, दो यूनिट हो, तीन यूनिट हो, चार यूनिट हो, रेंट का जो खर्चा है ना वो हमेशा सेम रहेगा, यानी कि एक लाख रुपए ही रहेगा। इंक्रीज भी नहीं होगा, डिक्रीज भी नहीं होगा। ज़ीरो यूनिट्स पर भी अगर मुझे रेंट एक लाख देना है, एक यूनिट पर भी एक लाख रुपए ही देना है, दो यूनिट्स पर भी एक लाख देना है, तीन यूनिट्स बनाकर बेचूंगा तो भी एक लाख देना है और चार यूनिट्स बनाकर बेचूंगा तो भी एक लाख रुपए का ही रेंट देना है। इसके अगेंस्ट एक और कॉस्ट होती है जिसको हम कहते हैं variable cost. Variable cost, variable cost क्या होती है मालूम है किसी को? वेरिएबल कॉस्ट की डेफिनेशन होती है a cost that does change with level of activity या नंबर ऑफ यूनिट्स। ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट क्या है? A cost that does change with level of activity या नंबर ऑफ यूनिट्स, यानी कि एक ऐसा खर्चा जो यूनिट्स के साथ इंक्रीज डिक्रीज हो, जो यूनिट्स के साथ चेंज हो, जो कम भी हो रहा हो ज़्यादा भी हो रहा हो। मिसाल के तौर पे लेट से हम यूँ कह लेते हैं कि भाई आ, एक गाड़ी अगर मैं बनाता हूँ ना, लेट से कोई गाड़ी बनाने वाली फैक्ट्री है और उसको मालूम है कि एक गाड़ी अगर हम बनाते हैं ना तो बीस हजार रुपए के टायर्स लगते हैं, ट्वेंटी थाउजेंड पर कार या पर यूनिट। अब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट लिखता हूं मैं, यानी कि एक गाड़ी में कितने रुपए के टायर लगते हैं। फिर मैं लिखता हूँ यूनिट्स और फिर मैं लिख देता हूँ टोटल वेरिएबल कॉस्ट। एक गाड़ी में बीस हजार रुपए के टायर्स लगते हैं, एक गाड़ी में बीस हजार रुपए के टायर्स लगते हैं, एक गाड़ी में बीस हजार रुपए के टायर्स लगते हैं, एक गाड़ी में बीस हजार रुपए के टायर्स लगते हैं। अगर मैं जीरो गाड़ियां बनाऊंगा तो टोटल खर्चा जीरो होगा, एक बनाऊंगा तो खर्चा बीस हजार होगा।
दो बनाऊंगा तो खर्चा चालीस हजार रुपये होगा, और अगर मैं तीन गाड़ियां बनाऊंगा तो टोटल खर्चा सिक्सटी थाउजेंड रुपीज होगा। तो आप देखो यूनिट्स के साथ साथ ये खर्चा इंक्रीज हो रहा है, इसको हम वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं। इसका अगर हम ग्राफ बनाएंगे तो इसके ग्राफ में यहाँ पर एक जगह पर हम यूनिट्स लिखेंगे, एक जगह पर हम कॉस्ट लिखेंगे। जीरो यूनिट्स पर खर्चा जीरो है, एक यूनिट पर खर्चा बीस हजार रुपये है, दो यूनिट्स पर खर्चा चालीस हजार रुपये है, तीन यूनिट्स पर खर्चा साठ हजार रुपये है। इस तरह से क्या होगा कि ये खर्चा जो है ना वो इंक्रीज होता रहेगा। ठीक है, तो ये आपका कौन सा खर्चा है? ये आपका कहलाता है वेरिएबल खर्चा, जो यूनिट्स के साथ साथ इंक्रीज होता रहे, यानी कि जितनी ज्यादा कंजम्पशन होगी, जितनी ज्यादा चीजें बनेंगी, उतना ये खर्चा इंक्रीज होता रहेगा। अब आप लोगों को मैं पांच मिनट दूंगा, तसल्ली से साफ सुथरा इसको कॉपी करें, हमें कहीं भागना नहीं है। शुरू की क्लासेस आपका सीए के साथ हनीमून है, सही है, आप भी खुश रहो, सीए भी खुश रहेगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता सीए आपको करना शुरू करेगा। आप तो कर ही रहे हो सीए, सीए भी आपको करेगा, लेकिन ये आपका हनीमून पीरियड है। तो हनीमून मनाओ, वापस से पाँच सात मिनट आराम करो, पानी पियो, सही है ना, कॉपी करो, सुकून और आराम के साथ हम चलेंगे, सही है। अब इसको कॉपी करने के लिए मैं अगेन आप लोगों को पांच मिनट देता हूं, आप कॉपी करें। जी बिल्कुल होती है बेटा, सेमी वेरिएबल कॉस्ट भी होती है, स्टेप फिक्स कॉस्ट भी होती है। जगह खत्म हो गई है ना, वरना मैं सारी यहीं पे पढ़ा देता। क्या बोलते हो? तो अभी आएंगी, आगे आएंगी, तसल्ली रखो, हौसला रखो, सब्र रखो, सही है। अभी मजे करो, तुम्हारी अभी सीए के साथ मोहब्बत शुरू हुई है, अभी तो ये मोहब्बत का आगाज है, सही है। इसको कॉपी करो, पांच मिनट दे। अच्छा आयशा आप कॉपी कर लो, फिर मैं जो है वो वापस से एक्सप्लेन करता हूँ। पांच मिनट आप लोग लो कॉपी करने के लिए आराम से, फिर इसको रीड भी करो, फिर मैं समझाता हूँ दोबारा से।
हाँ भाई, अब बताओ मुझे फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट, इन दोनों की डेफिनेशन में कोई मसला समझ में आ गया कि फिक्स कॉस्ट क्या है, वेरिएबल कॉस्ट क्या है? किसी का सवाल है? कोई सवाल है किसी का? हाँ आयशा, आपका क्या सवाल क्या है बेटा बताओ, समझ क्या नहीं आया ये बताओ ना। देखो, फिक्स कॉस्ट के बारे में हमने कहा कि फिक्स कॉस्ट एक ऐसी कॉस्ट होती है जो यूनिट्स के साथ या लेवल ऑफ एक्टिविटी के साथ चेंज नहीं होती है। फॉर एग्जांपल, अगर मैंने एक जगह किराए पे ली और उसका महीने का किराया एक लाख है, अब मुझे हर महीने एक लाख रुपए का ही किराया पे करना होगा, चाहे मेरा बिजनेस ज़्यादा हो या बिजनेस कम हो। फॉर एग्जांपल बुक शॉप है, बुक शॉप में मैं किताबें बेचता हूँ, चाहे एक भी किताब ना बिके तो भी एक लाख रुपए रेंट होगा, एक किताब बिके तो भी एक लाख रुपए रेंट होगा, दो किताबें बिके तो भी एक लाख रुपए रेंट होगा, और तीन किताबें बिके तो भी एक लाख रुपए का ही रेंट होगा। सही है? अच्छा, दूसरी चीज वेरिएबल कॉस्ट क्या है? A cost that does not change with does change with level of activity. अच्छा, फिक्स कॉस्ट की सबसे बेहतरीन एग्जांपल रेंट की ही होती है। किसी जगह का अगर रेंट है तो वो एक फिक्स कॉस्ट होती है। इसके अलावा सैलरी हो सकती है। मिसाल के तौर पर एक वर्कर मैंने अपने बिजनेस में रखा हुआ है और उसको महीने की मैं जो है ना वो तीस हजार रुपए की सैलरी देता हूँ। अब वो तो मुझसे तीस हजार रुपए की सैलरी लेगा, चाहे दुकान पर एक कस्टमर आए, दो आए, तीन आए, चार आए, पांच आए। वेरिएबल कॉस्ट क्या है? Cost that does change with level of activity. एक ऐसा खर्चा जो लेवल ऑफ एक्टिविटी के साथ यानी कि नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ चेंज होता हो। फॉर एग्जांपल मैंने ये एज्यूम कर लिया कि भाई मैं एक कार मैन्युफैक्चरर हूँ और एज अ कार मैन्युफैक्चरर मैं गाड़ियाँ बनाता हूँ और एक गाड़ी में बीस हज़ार रुपए के टायर्स लगते हैं। एक गाड़ी में बीस हज़ार रुपए के टायर्स लगते हैं। अब मैं अगर एक भी गाड़ी नहीं बनाऊंगा तो टायर्स नहीं लगेंगे, खर्चा नहीं होगा। एक गाड़ी बनाऊंगा तो बीस हज़ार का खर्चा होगा, दो गाड़ियां बनाऊंगा तो टोटल खर्चा चालीस हज़ार का होगा और तीन गाड़ियां बनाऊंगा तो टोटल सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ का खर्चा होगा। ये आपकी वेरिएबल कॉस्ट होती है। वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ इंक्रीज होती रहे। जीरो यूनिट्स पर खर्चा जीरो था, एक यूनिट पर बीस हज़ार हो गया, दो यूनिट्स पर चालीस हज़ार हो गया और तीन यूनिट्स पर सिक्सटी थाउजेंड हो गया। ये आपकी वेरिएबल कॉस्ट है।
ठीक है, हाँ बिल्कुल ऐसा ही है सारा। चलो जी, तो ये आपको मैंने फिक्स्ड और वेरिएबल कॉस्ट समझा दिया, काइंडली इसको रिवाइज भी करिएगा। अब बस आप अपना होमवर्क नोट कर लें, क्योंकि मैंने कहा कि शुरू की क्लासेस में बहुत कम पढ़ाई होगी, आहिस्ता आहिस्ता चलूँगा, बच्चों के ज्वाइन करने का वेट कर रहा हूँ, नए बच्चों का कम से कम काम मिस हो, और आप लोगों को भी टाइम दे रहा हूँ कि आप लोग क्यू ए टी वाले लेक्चर्स कंप्लीट कर लो। तो बस आपका होमवर्क ये है कि जो मैंने क्यू ए टी के लिस्ट दी है लेक्चर्स की, डेली बेसिस पर एक लेक्चर पिक करो और उस लेक्चर को दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार देखो और अपने रजिस्टर में नोट करो। ठीक है, बाकी आज जो हमने पढ़ा है उसको एक बार रिकैप करना, और पहली वाली जो क्लास हुई थी, अगर किसी ने पहली क्लास नहीं ली थी तो वो उस क्लास को भी देख लेना। दो क्लासेस अभी तक हमारी लाइव हुई हैं, थोड़ा सा आज पढ़ाया, पहली क्लास में कुछ भी नहीं पढ़ाया था, अगली क्लास में थोड़ा सा और ज़्यादा, उसकी अगली क्लास में थोड़ा सा और ज़्यादा, उसकी अगली क्लास में थोड़ा सा और ज़्यादा पढ़ाऊंगा, यानी कि अगली तीन लाइव क्लासेस जो है ना उसमें भी स्लो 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 पढ़ाई हो रही होगी। जब आप लोगों की पांच लाइव क्लासेस हो जाएंगी, इतनी देर में आप लोगों ने क्यू ए टी के लेक्चर्स भी एक दो बार देख लिए होंगे, पिछली लाइव क्लासेस की रिकॉर्डिंग्स भी देख ली होंगी, फिर हम पेस पकड़ेंगे, फिर हम तेज़ी से जाएंगे, फिर हम जल्दी जल्दी चीज़ें कवर करेंगे। ठीक है, अच्छा मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर आया मैं, कोई बच्चा इसकी पिक्चर लो, जाहिद अगर आप ही ले लो, जाहिद इसकी पिक्चर लेकर ग्रुप पे शेयर कर दो, और वो जो फेसबुक का ग्रुप हमने बनाया है ना उस पर अपलोड कर देना। सारे बच्चे फेसबुक का ग्रुप लाजमी ज्वाइन कर लें। अबे भाई क्विज, क्विज कहाँ से आ गया, अभी तो मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं है, अभी तो तफरी चल रही है। इसकी पिक्चर ले लो, मैं फिर स्क्रॉल डाउन करूं, फिर अगली पिक्चर ले लो, फिर मैं स्क्रॉल डाउन करूं, उससे अगली पिक्चर ले लो, इस तरह से आप लोग जो है वो पिक्चर्स ले लो ताकि आप इसको अपलोड कर सको। ठीक है, ले ली पिक्चर, चलो इसको भी, इसकी भी अब पिक्चर ले लो, फिर और स्क्रॉल डाउन करता हूँ, उसकी पिक्चर ले लो। ठीक है, पहली चार पाँच छः क्लासेस थोड़ी सी बोरिंग होगी, थोड़ी इसी तरह से गुजरेंगी, थोड़ा थोड़ा सा हम पढ़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हम आराम करेंगे। इसकी रीज़न है, इसकी रीज़न है, इसकी रीज़न है, मैं बच्चों के ज्वाइन करने का वेट कर रहा हूँ और वेट कर रहा हूँ कि आप लोग क्यू ए टी की सारी चीज़ें कंप्लीट कर लो। अब इसकी पिक्चर ले लो भाई, और फिर जो भी रिस्पॉन्सिबल है फेसबुक ग्रुप को जो भी मैनेज कर रहे हैं दो स्टूडेंट्स, उसमें से कोई भी एक स्टूडेंट ये सारी चीज़ें वहाँ पर काइंडली अपलोड भी कर दे।
डन हो गया, सही है। फेसबुक ग्रुप सब ज्वाइन कर लो, पहली क्लास की रिकॉर्डिंग सब देख लो। सर सैलरीज और इंश्योरेंस फिक्स कॉस्ट कैसे हो सकती हैं ये बता दें। देखो अहमद, लेट से मैंने एक बंदे को पचास हजार रुपए की सैलरी पर रखा, सही है ना, और वो एक जगह पर काम कर रहा है। अब क्या कस्टमर कम आएंगे तो उसको ये बोलूंगा कि यार इस महीने तुम सैलरी नहीं लो, ऐसा तो नहीं होगा ना। उसको मुझे पचास हजार रुपये ही सैलरी देनी पड़ेगी। और अगर कस्टमर ज्यादा आ गए, मेरा बिजनेस अच्छा चला, तो उसको ये थोड़ी नहीं बोलूंगा यार तुम एक काम करो इस महीने पचास नहीं, इस महीने दो लाख रुपए सैलरी ले लो मेरी तरफ से, बहुत अच्छा काम किया हमने, है ना। तो अहमद मतलब ये होता है फिक्स कॉस्ट का वो कॉस्ट जो नंबर ऑफ यूनिट्स के साथ, लेवल ऑफ एक्टिविटी के साथ कभी भी चेंज ना हो, ऐसा ना हो कभी ज्यादा हो कभी कम हो। सैलरी जो होती है वो हमेशा फिक्स्ड होती है ना, महीने की इतनी, चाहे ग्राहक आए ना आए, चाहे कस्टमर्स आ रहे हो चाहे कस्टमर्स ना आ रहे हो। कुछ समझ आया? ओहो भाई वाजिस, सैलरी भी रेंट भी, रेंट और सैलरी दोनों की दोनों, रेंट और सैलरी दोनों की दोनों मैंने आप लोगों को फिक्स्ड कॉस्ट की एग्जांपल दी है। क्या कर रहे हो तुम लोग यार, मरवा दोगे तुम लोग तो। सही है, रिवाइज करो इसको, रिकैप करो, क्यूएटी के लेक्चर्स खत्म करो। अच्छा इंश्योरेंस इस तरह से देखो, इंश्योरेंस जनरली फिक्स्ड होती है। इंश्योरेंस कंपनी बोल देती है आपने हर महीने पाँच हजार रुपये हमें देने हैं, आपने हर महीने पाँच हजार रुपये हमें पे करने हैं इंश्योरेंस के, है ना। ऐसा तो नहीं है ना कि वो बोलते ही है कि भाई ज़्यादा गाड़ी चलाओगे तो ज़्यादा इंश्योरेंस, कम गाड़ी चलाओगे तो कम इंश्योरेंस। हाँ दी एंड ही करते हैं। इंक्रीमेंट इससे कोई, देखो इंक्रीमेंट एक अलग चीज़ है, इस तरह तो रेंट भी इंक्रीज होता है हर साल, रिवाइज होता है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कस्टमर्स के ज़्यादा आने की वजह से या यूनिट्स के ज़्यादा या कम होने की वजह से सैलरी चेंज नहीं होती है, इंक्रीमेंट की वजह से हो सकती है। वो तो महंगाई की वजह से रेंट भी इंक्रीज हो जाता है। Who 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 who. चलो भाई यहाँ तक कवर करो, क्यूएटी के लेक्चर्स भी रोज देखो, टाइम इन्वेस्ट करो और जाहिद और आफाक से कनेक्टेड रहो ताकि फेसबुक के ग्रुप पे आप लोग आ जाओ, वहाँ पर सारी चीज़ें अपलोड हो रही हैं। और अभी थोड़ा सा स्लो चल रहा हूँ ताकि आप लोग चीज़ों की कवरेज कर लो और उसके बाद फिर हम तेज़ जाएंगे। आज की क्लास के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखना और कोई सवाल है तो बता दो, अदरवाइज मैं मीटिंग को एंड करने लगा हूँ। और do make sure कि आप सारी चीज़ें डेली बेसिस पर रिवाइज कर रहे हो। अभी आप लोगों की कम कम क्लासेस हो रही हैं, लेकिन आप लोग कोशिश करो कि जल्दी जल्दी चीज़ें कवर करो। क्यूएटी के लेक्चर्स में फिर बोलूँगा, सबने देखने हैं, चाहे आपका क्यूएटी है चाहे क्यूएटी नहीं है।
चलो भाई, अल्लाह हाफिज़।